आप देख रहे हैं प्राइमिटे अदिव्स खबर के अंधर का सच हम आप पर हुए जुर्व राताएं के उखास करें किसानों पर प्रकृति का प्रकृति लगातार जारी रहता है प्रकृति हर वर्ष की तरह इस वर्ष भी अपना प्रकृत दिखानी में पीछे नहीं रही धान समीर अन्य फसलों की तरह कपास की फसल पर भी प्रकृति का कृत बर्पा है कपास के उत्पादन खर्च में लगातार व्रती होने की कारंट किसानों के चेहरे मुर्जा गए है पिछले वर्ष की तुल्ना में इस वर्ष कपास की प्रती क्विंटल भाव में 1200 रुपए प्रती क्विंटल की कम्या आने से किसानों के चेहरे उदास हो गए है बंडारे जिले की मौहाड़ी तहसिल किसानों ने कुछ हेक्टर शीत्रे में इस वर्ष कपास की फसल लगाई है पिछले वर्ष पहली बार कपास का प्रतिक विंटल भाव 5,000 से 5,200 रुपय बोला गया था लेकिन इस वर्ष कपास का प्रतिक विंटल चार हजार रुपए बोला जा रहा है एक तरफ प्रतिक विंटल भाव में कमी तो दूसरी और मजदूरों की बढ़ी हुई मजदूरी किसानों का आर्थिक संकट बढ़ा रही है गोबर की जगर आसायनी खात को पयोग बढ़ने भी किसानों का उत्पादन खर्च दिनो दिन बढ़ता जा रहा है कीट नाशकों की कीमत बढ़ने से किसानों का पूरा का पूरा बजट गया है वर्ष के बारा माह में चार माह गर्बी, चार माह वर्षाकाल तथा चार माह शीतकाल के होते थे लेकिन पिछले दो वर्षों से ये तीनों प्रमुक रूतुय पहली की तरह अपने निर्धारिट समय से आ और जा नहीं रही है इस वर्ष के खरिफ की फसल किसानों के लिए नुकसान दायक साबित होने वाली है कपास को कम भाव मिलने के कारण कपास उत्पादक किसानों के होसले पस्त हो गए है BS Crime India News के साथ जुड़े रहने के लिए यूटूब, वेबसाइट, ट्वीटर, फेस्बुक, इंस्टाग्राम पर वीडियो देख, लाइक, कमेंट और शेयर करे साथ ही यूटूब चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन दबाना ना भूले और गूगल प्ले स्टोर से BS Crime India News.com की एप्लिकेशन को डाउनलोड कर रोजाना तरजा खबरों के लिए हमारे साथ बने रहे